नमस्कार, आज आपको मैं अपने पेरस गार्डन के सेर कराता हूँ, यह आप देखेंगे यह अक्सिजन प्रांट अरिका आम है यह यह चंपा है, फूल गर्मियों में ही ज़्यादा आते हैं और यह अक्सिजन प्रांट है इसमें सदा बाहर है यह स्पाइडर प्रांट है, यह देखेंगे, और यह आप भी अपने हां लगा सकते हैं, अक्सिजन रिलीस करते हैं प्रांट, हैलो वेरा है, हर चीज में इस्तमाल होता है, सब लोग जानते हैं इसके बारे में, थोड़ा सा यह उदीना है, और मैं आपको बेल दिखाता हूँ, यह मदू माल्दी की बे करा रहे होंगे, गंबले हो भाई, इतने ही बड़े होंगे, और यह कि मैंने प्रांट जो है, देखेंगे, अवाकाडो, यह साउस से मैंने ओनलाइन मंगाया था, और अब यह इसमें, तीन-चार साल के बाद कुछ शायद कहा था, कुछ आ सकते हैं फल, यह छोटा सा धनिय प्लाइअ है, यह देखी, यह है, स्कारी बेता है, तो आपको पता है, और यह अपना कढ़ी पत्ता है, और आपको दिखाएं, यह सनिक ब्लाइट है, अपने इंडोर, बेंटूरूम में रख सकते हैं, यह इसमें थोड़ी पीली धारियां और हरी धारियां है यह थोड़ा सा fine plant बने आता है और दूसरा एक और है जो dark उसका होता है यह दोनों ही oxygen के लिए अच्छे हैं यह देखें यह गुलदावरी है इसमें देखें एक चोटे फेड में पचास पचास इसमें फूल आने हैं देखें आपको देखें अभी इसमें फूल आने बाकी है यह देखें इसमें फूल आने बाकी है और यह वी एक तर बोलते हैं कि बुर्गा फुल सीजनल है यह ने है और अ क्थी इश-कलब में यह यही बेगाश घुड़हल है इसमें ते अनोलिया शुट ने हैं यह इसमें और अनक्या रिया विंद। और यह देखिए यह डेविया गोर्ड है लेकिं इसको इन जुख्री इसको अब देखने हों कि joint यह स् aspire को ठीकिलि साव्य क्राकिया सोचेंगे यह भी ले ले ओगें और यह पिटो निया एँ और इह मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा सा यह दिख ऊ κάν की ये आपके पास ये भी थोड़ा सा एस बार सब्जियों में गाजर लगाई है यह मुली का है और यह अपना यह देखिए यह English गुलाब है थोड़ा सा मेरे एरिया जो है यह जो मैं रिपोर्ट करता हूं छोटे थैलियों में जब नर्सरी से लाता हूं यह में गाता हूं यह English घवकस गुडहल है यह यह देखिए एसकी सारे फ्लॉवर tiene जाड़ गाय यह दो कलर का गुलाब है और यह देखिए द्यव्ह गुलाब है यह यह है यह सतेते हैं सिके आप जानते हे डोकली है इस देखिए यह जैसे पत्त हcióता इंशियों देखिए eles सरसु है और यह आप देखिए यह भी ऑक्सिजन प्लांट है यह बेंगन है और यह मोगरा है यह सारा यह बड़ा जो है यह मेरा अच्छा काफी फुराना प्लांट है अनार का साल में दो बारिस में अनार आते हैं इसमें देखिए इसमें चार पांच अगर आप नोटिस करें और यह एक तिकोना प्लांट है, पीले फूल आ रहे हैं, बे शुमार फूल आते हैं गर्वियों में, बे शुमार, यह देखिए, एक छोटे से पेड़े में टमाटर काफी सारे आ रहे हैं, और यह देखिए, यह है, ड्रेगन फ्ल्यूट, पहले बारी लगा यह है, मैंने यह से लेगलों किक्टर जैसे देखने में लगता है और यह अपना पपीदे के पिड़ यह मैंने पूसा से अरेंज किया है चोटे दोनों और यह आप प्यांद रही है यह और आपको दिखाऊ मैं या अगर बड़ी आप यह देख रहे हैं यह यह बेल देख रहे हुए मेरी यह भी गुल्दावरी है, अब देखें आप इसमें, कितनी है, बिर शमार 50-60 इसमें जो एकटे फूल कहलेंगे इसमें, और यह मेरी गोल्ड है, गैंदा, उसको आम तोर पर सब जानते हैं, जाफरी भी इसी की किस्म है, यह जैसे जाफरी है, यह देखें आपको थोड़ा सा पूरी मूली लगाई है, मैंने, पीच सीट से, यह देखें, यह मूली है, पूरी क्यारी में, थोड़ा सा यह पालक है, यह देखें, पूरी क्यारी में पालक लगाई है, पालक भी असान है, तीन-चार दिन में पालक, चार-पाई दिन में थोड़ा सा निकलाता है, और एक इतने सारे हो गए और मैंने देखा सारे सरवाइब कर गए और यह देखिए मैं आपको दगाता हूँ तोड़ा साथ-ड़पिट चकुंदर के हैं यह फिर वही टमाटर इतने ज्यादा हो गए कि मुझे जगे-जगे लगाने पड़े कापी दिये भी मैंने और यह है अपरजि यह देखिए और यह लेमन निभू का पीड़ है अलग लग वराइटी है ज्यादा तो अलग अलग बताई थी मैंने लेली यह भी मुझे नहीं पता लेकिन मैंने अलग लगा दी यह लेमन का देखिए इसमें फ्लोवर आ रही है यह पूसा से मैंने अरंज किया है यह अनार इसमें चैयरी है यह भी मैंने पूसा से अंश अरंज किया है यह निभू का है और एक यह है जमे का चैरी इसमें चैरी आईगी यह धिया यह यह चोटा सा फिद दुबारा चुट च्टो बहरा फिसमें गुलाब के बूल आते है एक अलग डिफरिंट किस्म का है यह एरिका पाम है, अक्सीजन, हाँ, प्लांट है यह, मनी प्लांट है यह, यह भी बहुत अच्छा पीड़ा है, करी परी सब को लगाना चाहिए, सर्दियों में ही इसमें फूल आते हैं, और सर्दियों में यह ग्रो करता है, इसका नाम हरिशंगार, और इसको परिजात भी यह मेडिशनल प्लांट है और यह आमला है, 7 साल हो गया है इसको, 7 फूट कहीं हो गया है, लेकर अभी आमला नहीं हो अध्यक, जो साथ ही बताएं, अगर गंबली में आमले, कि पेड में आमले आ सकते हो तो, यह अमड़ पाली है, इपर नीभू का है, यह फिर ग्यानदा लिखाता हूं देख रहे होंगा करीछ मासमीwij gloss mean की बड़े प्रांट मैंने 5 बड़े प्रांट में इस सब ऐगा अपना मन प्र decisum रहे कि सब लग रहे हैं आएगा ठीक नहीं आएगा तो भी ठीक तो भी ठीक है इसमें दो साल में कहते हैं चोटे इसमें आम आजाते हैं यह चीकू का पेड़ा है काफी फुराना मेरा पेड़ बहुत सारे चीकू आते हैं थोड़े तो तीनी जो है बड़े हो पाते हैं बाकि अगर आप देखें छोटे छोटे फल तो इसमें पेशमार लग रहे हैं देखे इतने सारे फल आ रहे हैं इखटे इखटे देखें लेकिन ये सारे जो है बड़े नहीं हो पाते हैं ये फिर अपना संत्रे का पेड़ा ये और ये अपना इसके पत्ते हैं सिर्फ ये इक कलर सोड़े डिफेंट है ये जामन का है ये फिर डेलिया है और ये फिर आमरपाली है फिर आमरपाली का है ये केले का पीड़ है एक पीड़ मैं आपको बताता हूं जो आप लगा सकते हैं ये चाइनीज संत्रा बोलते हैं इसको बेखे कितने हैं बेखे बेशमार और सारे साल ही इसमें ये आते रहते हैं अब ये तन और यह देखें, थोड़े से मैंने कुछ मैं सेपलिंग नर्शरी से लेका है, यह गोबी है, और कुछ अपने बीच से यह शिम्ला मिर्च है, यह देखें, यह है एट्यूस, सलाथ, हरे रंकी होती है, लेकिन यह कुछ ब्राउनिश कलर है, यह पता है कि यह भी अच्छी होती यह मैंने लगाई है पहली बार, बगन बेलिया है, यह से एक ट्वांट है, यह भी अपना फिर गुलदावरी है, यह फिर कुछ गैंदे के लगने हैं, यह सारे फिर दुबारा टमाटर हैं, लेकिन यह दूसरी किसम है, चैरी टमाटर, छोटे वाले जो होती है, यह भी पह है, यह फिर अपना गेंदा है, यह गोबी है, यह डेलिया है, चोटे फिर चैरी टमाटर है, यह अपना देखे इसमें कितने अच्छा है, पत्ते कितने डिफरेंट कलर है, रैट कलर और इसमें बहुत अच्छे फूल आते हैं, इसमें, सर्दियों का ही प्लांट है, यह नीम का पिगड है और मैं आपका लिगा तो इस पर मैंने पहली पार लगाई यह मटर देखे आप थोड़ी से नेजर आ रही होंगी देखे यह बीच पूसा से ही लिए थे मटर है यह मैंने यह है अपना शलगम शलगम लगाई यह काफी ग्रोव हो गया है उपर से पत्ते डाई मेना इसको लगाई इसमें इतना आने में ठीक है एक दो बारी में इस्तमाल होगी लेकिन उख सकती है घर पर यह कोशिश की यह फिर आमरपाली का पेड़ है और यह आपको बताओं की थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से जैसे फर्टलाइजर है जैसे मैं थोड़ा सा क यह भी वहां से है तो कुशिश करता हूँ की थोड़ा अगर यह खाद देसी वाले हो जाएं एरेंज और देखे यह मैंने यह कि देख लो यहां पर यह सरसों की जो खल होती है उसको तीन दिन पानी में बिगो के और इसको जो है फर्टलाइज गरूप में इस्तमाल करते है बहुत अच्छी आप मानते हैं इसको और काफी सारे जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने जैसे बीज इस बार पूसा से यह मैंने रेंज की सारा समान अपना उपर है पानी का अंतियाम है अपना पर्मनेंट फुटिंग करा रख़ी है यह जैसे कि अपना सब को गर्मियों मे तो आप एक दिन छोड़के भी दे सकते हैं मैं सरी इतना गहना चाहता हूं कि यह विंटर में फ्लावर्स का बहुत जबर्दस्त आप अगर नर्सरी जाएंगे तो पिटूनिया इतने जबर्दर डिफरेंट कलर आएंगे कि आप टैम्टिट हो जाएंगे और इसमें अगर आपको अच्छा लगेगा और आपके पस अगर बहुत टाइम है और आप इसमें अगर प्लांट में वाल हो जाएंगे तो